Hello बच्चों, welcome back to Drishya's online Gurukul. इस वीडियो में हम मैथमेटिक्स का एक और इम्पोर्टेंट टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं जो कि बार-बार रिपीट हो रहा है, स्पेशली CTET में, CTET यूपी टेट में भी बार-बार रिपीट होता है इस तरीके के क्वेश्चन। तो इसमें देखते हैं हम आ, क्या है क्वेश्चन, क्या है। सबसे पहले हम क्वेश्चन को समझते हैं, उसके बाद हम कॉन्सेप्ट को देखेंगे, फिर क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करेंगे। तो क्वेश्चन कुछ इस तरीके का है। क्वेश्चन क्या है, एक तरीके से हमको जैसे इसमें कोई बहुफलक है, ठीक है, उसके फलकों की संख्या, शीर्ष, किनारे, इन संख्याओं को प्रदर्शित किया गया है, ठीक है। तो इसमें कौन सा रिलेशन सही है, या कुछ इस तरीके का क्वेश्चन हो कि कोई आपका एक पॉलीहेड्रल है या बहुफलक है जिसके भुजाओं की संख्या दी हो, शीर्षों की संख्या दी हो, तो उसमें उसके फलकों की संख्या आपको निकालनी हो, ठीक है। या कोई फलक दिया है, शीर्ष दिया है, किनारों की संख्या कैलकुलेट करनी हो, ठीक है। तो इस तरीके का क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है और बार-बार रिपीट होता है। तो इस, इसको सॉल्व करने के लिए सबसे पहले जरूरी है कि हम थोड़ा सा कॉन्सेप्ट को समझ लेते हैं, कॉन्सेप्ट क्या है इसके पीछे, फिर इस क्वेश्चन पर आते हैं, फिर देखते हैं क्वेश्चन कितना ईजिली सॉल्व होगा। तो चलिए हम लोग देखते हैं, सबसे पहले कॉन्सेप्ट को समझते हैं कि कॉन्सेप्ट एक्चुअली इसमें है क्या। तो अगर इस चैनल का वीडियो आपको किसी तरीके से हेल्पफुल है तो आप चैनल को सब्सक्राइब करिए। अब चलिए हम लोग कॉन्सेप्ट को देखते हैं। ये आपका Euler's formula है पॉलीहेड्रॉन के लिए। पॉलीहेड्रॉन एक तरीके से आपका क्या होता है, बहुतल होता है या बहुफलक को बोलते हैं, ठीक है, पॉलीहेड्रॉन। अब इसमें देखिए, ये जो फिगर है आपका, इसमें मैंने रिप्रेजेंट कर रखा है फेस, ठीक है, एज और वर्टेक्स। इस चीज को समझ लीजिए। ये जो, ये जो रीजन है ये क्या है, फेस है, ठीक। तो कोई अगर शेप आपको आएगा तो वो उसमें लिखा रहेगा कि इतने फेसेस हैं। फेसेस की वैल्यू जैसे ये था, एक इधर, एक इधर की साइड में, एक ऊपर, एक नीचे, एक उधर साइड में, ठीक है, एक फ्रंट पे। तो इस तरीके से ये सारे फेस, फेस हैं उसके, ठीक है। फेस को क्या बोल रहे हैं, फलक बोल रहे हैं, ठीक है। फेस क्या है, फलक है। अब दूसरा देखिए, ये क्या है, फलक। दूसरा देखिए एज है, एज का मतलब भुजा, ये, ये जो है आपकी भुजा। फिर दूसरी एज ये, ठीक है, तीसरी ये, ठीक है, चौथी ये।
ठीक। तो इस तरीके से पांचवी ये जितनी एजेस हैं, ठीक है, जितनी भुजाएं हैं, तो ये क्या है, भुजा या सिंपली कह लो किनारा, ये, ठीक, भुजा, ठीक है। अब देखिए फिर थर्ड जो पॉइंट है ये वर्टिक्स है, इसके जो कॉर्नर्स हैं, एक ये, एक ये, एक ये, इस तरीके से कई सारे हैं, ठीक। तो ये वर्टिक्स है, इसको शीर्ष बोल रहे हैं। अब देखिए इनमें जो रिलेशन है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, और इस रिलेशन को देखिए हमने लिख रखा है यहां, vertex plus face minus edge is equal to two, मतलब शीर्ष प्लस फलक माइनस किनारा। शीर्ष और फलक में क्या घटाना है, किनारा घटाना है, किनारा या भुजा। एज क्या थी, भुजा। सिंपली मैं इसको लिख देता हूं भुजा, ठीक है। अगर घटा दोगे तो उसकी वैल्यू हरदम टू आएगी, चाहे वो कोई भी शेप हो, ये मैटर उसके इंडिपेंडेंट है वो किस तरीके का शेप है। तो फार्मूला आपको इस, ये फार्मूला आपको याद ही रखना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो सिंपली अब हम लोग याद कैसे करेंगे, ये आप आसानी से आपके माइंड में बैठ जाएगा। V F minus E is equal to two, V F minus E is equal to two. V क्या है, वर्टिक्स है, वी एफ बोल रहा हूं, प्लस नहीं बोल रहा हूं, तो वो आप समझ जाएंगे माइंड में कि वी प्लस एफ है, वो सिर्फ रिमेंबर करने के लिए मैं आपको बता रहा हूं। V F minus E is equal to two, तो V vertex plus F face फलक माइनस ई एज या भुजा बराबर दो, ठीक। तो बस इतना ही ध्यान में रखना है आपको, V F minus E is equal to two. V F का मतलब है वी प्लस एफ, ये चीज ध्यान में रखना है। वी वर्टेक्स, एफ क्या है, फेस है, ठीक है। अब चलिए देखिए, जैसे ये क्वेश्चन है, जैसे ये हमने एक एग्जांपल ले रखा है, ये वाला एग्जांपल, इसमें देखिए फेसेस को देखें अगर हम लोग, तो एक, दो, तीन और एक इसके पीछे की तरफ है, पीछे की तरफ, तो चार फेस हो गए, ठीक। अब एज देखते हैं, एज क्या होती है, भुजा होती है ई से, तो एक, दो, तीन, चार, पांच और छह, छह हो गई भुजा। अब वी वर्टेक्स देख लो, एक, दो, तीन और ये माफ कीजिएगा पेन नहीं चल रही है, ये है आपकी चार। ठीक, तो अब इसको हम लोग वेरीफाई कर लेते हैं। वी वी एफ, देखो वी कितना था चार, एफ कितना था चार, minus six is equal to two, तो चार चार आठ में से छः गए दो आएगा। तो मतलब ये रिलेशन को वेरीफाई कर रहा है। सेम इसी तरीके से अगर इसमें देखें ये एक क्यूब है, तो क्यूब में देखें फेसेस कितने होते हैं, एक दो तीन चार और साइड में पांच और बैक साइड में छः, छः फेसेस, बारह एज, बारह भुजाएं होंगी और वर्टेक्स कितने होंगे, आठ होंगे। ऐसे ऐसे टोटल काउंट कर लेंगे तो आठ होंगे। तो इसलिए आठ प्लस छः चौदह हो गया, माइनस एज बारह बराबर दो। सेम इसी तरीके से किसी भी शेप के लिए जो एक पॉलीहेड्रॉन है, बहुफलक है, उसमें ये चीज आप वेरीफाई कर सकते हैं। बस आपको फार्मूला ध्यान में रखना है, V F minus E is equal to क्या होता है, टू होता है। V F minus E is equal to two. V F बार बार सिर्फ आपको याद कराने के लिए मैं बोल रहा हूं, वी प्लस एफ है। ठीक है, अब आगे हम लोग बढ़ते हैं, क्वेश्चन को देखते हैं, फिर आपको समझ में आएगा। तो देखते हैं आप क्वेश्चन कितना इजीली सॉल्व होता है। यदि इस क्वेश्चन को देखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एक्स वाई जेड क्रमशः किसी बहुफलक के फलकों, फलक, शीर्ष, किनारों की संख्याओं को प्रदर्शित करते हैं। निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? तो सबसे पहले हमको जो फार्मूला याद है मैं उसको लिखता हूं, इन सब चीजों को भी भूल जाता हूं। हमें फार्मूला पता है V F, V F minus E is equal to two. इसमें तो डाउट आपको नहीं होना चाहिए, अभी मैंने बता दिया। वी क्या है, वर्टेक्स, शीर्ष, ये ध्यान से देखो। तो शीर्ष कौन सा है इसमें, वाई है, तो इसकी जगह वाई लिख दो। प्लस एफ क्या है, फेस, फेस क्या होता है, फलक होती है, फलक देखो क्या है, एक्स है, ठीक। और ये क्या है, कॉर्नर्स, ई क्या है, एज है, कॉर्नर्स या भुजा, जेड है इसमें, ठीक है, माइनस जेड बराबर टू। इसमें कोई डाउट? बस अब आप देख लीजिए कि कौन सा रिलेशन इसमें ट्रू हो सकता है। इसमें देखिए, ध्यान से देखना, इन रिलेशन को हम लोग अगर देखें, जेड को मैं उधर ले जाऊं और वाई को भी उधर ले जाऊं, जेड और वाई को अगर उधर ले जाते हैं।
और ये टू को इधर ले आते हैं तो यक्स तो यहाँ ही है, ये प्लस टू है, इधर आएगा तो माइनस टू हो जाएगा, इज इक्वल टू जेड। देखिए जेड यहाँ है, माइनस है, उधर जाएगा तो प्लस हो जाएगा तो जेड हो गया, वाई यहाँ प्लस है, उधर जाएगा तो माइनस हो जाएगा तो माइनस वाई। देखिए आपको तो आंसर मिल गया, ये देखिए, तो मतलब आपका कौन सा सही है, सही आंसर इसका ए है। बस आपको बहुत ही देख रहे हैं कितना इजीली ये क्वेश्चन आपने सॉल्व कर दिया। जस्ट आपको एक फार्मूला याद था, V F minus E is equal to two. V F अगर मैं बोल रहा हूं तो मतलब V plus E, V plus F, ठीक है। तो आगे हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। बहुत ही इजी है ये क्वेश्चन, आप देखिए बहुत ही आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। अब ये क्वेश्चन देख के हो सकता है आपको लग रहा हो कि ये क्वेश्चन कैसे सॉल्व होगा, ये समझ में नहीं आ रहा है, बट ये उतना ही इजी है। आप देखिए, जस्ट अ मिनट, यदि एक पंचभुजीय पिरामिड, ठीक है, पंचभुजीय पिरामिड है, उसके फलक, किनारों और शीर्षों की संख्या, फलक, किनारों और शीर्षों की संख्या क्रमशः ये है, तो इस, इस, इस वैल्यू का मान हमको बताना है। सबसे पहले तो मैं अपना फार्मूला लिखूंगा। फार्मूला क्या है हमारा, V F minus E is equal to two, ठीक है, ये हमारा फार्मूला है। उसके बाद अब हम देखते हैं क्या कह रहा है, फलकों को किस चीज से रिप्रेजेंट किया गया। देखिए पहले फलक है, फलक को ए से लिखा है, मतलब ये ए से है, ठीक है। फिर किनारा बी से है, किनारा किस चीज से लिखा है, एज, बी से है, ठीक है। फिर क्या है, शीर्ष, शीर्ष किस चीज से लिखा है, सी से, सी से, इज इक्वल टू टू, ठीक। अब देखिए C plus A minus B, C plus A minus B कितना हो गया, टू हो गया, या सिंपली ऐसे लिख लीजिए आप, A minus B plus C, इसमें तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, ये तो सिर्फ आगे पीछे कर सकते हो इसमें। तो ये वैल्यू कितनी आ गई, ये वैल्यू आपकी हो गई दो बटे दो का होल स्क्वायर माइनस दो, ठीक है, दो से दो कट गया, एक बचा, एक का स्क्वायर क्या होगा, एक ही होगा, माइनस दो, एक में से दो घटा देंगे तो क्या आएगा, बताइए जल्दी। यस, आपको मिलेगा माइनस वन। तो इस तरीके से आप देख रहे हैं आपका जो आंसर आया इसमें क्या आया, आंसर आया माइनस वन, जो कि आपका डी है इसमें माइनस वन। ठीक, तो ये क्वेश्चन देख रहे होंगे कितना इजीली सॉल्व हो गया, जबकि देखने में आपको लग रहा था कि ये क्वेश्चन कैसे सॉल्व होगा, ये डिफिकल्ट हो सकता है। ठीक है, तो, तो आगे देखते हैं, एक और क्वेश्चन हम लोग लेते हैं। इस क्वेश्चन को ट्राई करिए कि आप हमसे पहले सॉल्व कर दें। अब इसमें देखिए, ये क्वेश्चन है किसी बहुफलक के फलकों की संख्या। सबसे पहले हम क्या करते हैं, हम फार्मूला ही लिखेंगे इस तरीके क्वेश्चन देखते समय। तो फार्मूला क्या है हमारा, वी एफ, वी एफ का मतलब है V plus F minus E is equal to two. अब देखते हैं फलकों की संख्या, ये क्या है, फलकों की संख्या सिक्स है, फलक मतलब फेस, ठीक है, एफ, तो ये सिक्स हो गया। तथा शीर्षों की संख्या आठ है, शीर्ष मतलब वर्टेक्स कितना है, वी एट है, ठीक है। तो किनारों की संख्या, किनारे ही हमको ज्ञात करने हैं, ज्ञात क्या करना है आपको, ई की वैल्यू निकालनी है। तो ये हो गया E is equal to two. अब बताइए ई यहाँ है, इसको बराबर के उधर ले जाएंगे तो ये उधर जाएगा तो प्लस हो जाएगा, ठीक। अब आठ और छह मिलके कितना हो गए, चौदह, फोर्टीन। अब उधर ये प्लस टू था, इधर आया तो माइनस टू हो गया, तो ई की वैल्यू कितनी आ गई, फोर्टीन माइनस टू कितना हो गया, ट्वेल्व। देख रहे हैं, आई होप आपने, आप ये क्वेश्चन हमसे पहले सॉल्व कर लिया। और इसका आंसर कौन सा है, इसका आंसर आपका डी है, जो कि ट्वेल्व है। ठीक, तो देख रहे हैं आप इस तरीके के क्वेश्चन कितना इजीली सॉल्व हो रहे हैं। बस आपको सिर्फ इतना ध्यान देना था कि एक बेसिक कॉन्सेप्ट जो आपको याद रखना है, और वो क्या है, ये फार्मूला है आपका V F minus E is equal to two. V F meaning there by V plus F minus E is equal to two. बस ये फार्मूला आपको, अ, याद रखना है, Euler's formula है। तो इससे इस तरीके के क्वेश्चन बहुत ही इजीली आप सॉल्व कर लेंगे। ठीक है दोस्तों, तो आज का वीडियो बस यहीं तक रखते हैं। अगर आपको ये वीडियो किसी भी तरीके से हेल्पफुल है तो आप चैनल को सब्सक्राइब करिए, दूसरों के साथ शेयर करिए। Thank you.